नमस्कार लाइप सिटीज पर आपका अच्वागत है मैं वो दीपक प्रियदर्शी उस समय पहले तक बेश में राजितिक विजाब पढ़नी हुए थी अलग अलग मुस्तों पे राजितिक बहस चल रही थी लेकिन दो अक्तूवर वो जैसे ही बिहार में जाती हो जन्गर्ण की बैठक होई और उस बैठक में एक बड़ा फैसला हुआ कि अगर कॉंग्रेस सत्ता में आती है तो देश भर में जाती है जन्गर्णा कराएगी साथी साथ ओवी सी सी के आरेक्शन के प्राफधानों को भी कानूं के माध्यम से बदला जाएगा अब कूसरे राज्यों में सब्सक्राइब करनाटक में जो सरकार में उसके आगड़ी जारी करने के मांग उठ रही है यह तमाम ऐसे मुद्धे हैं इसके केंद्र बिंदू निपीश कुमार हैं इसी मुद्धे पर आज हम लोग चर्चा करेंगे पैनल में हमारे साथ है बीजेपी से प्रेम रजिन में अरुन पांडेती है अरुन जी सबसे पहले आपसे किहार में जाती है जंगंडा की रिपोर्ट जारी हुई इसके आकड़ों पर कई तरह के सवाल खड़े हुए उसके बहुत चल रही है विश्वत्नियता को लेकर पारदर्शिता को लेकर वो एक अलग होता है लेकिन ज उसरे राज्यों में दिल्ली में भी और कॉंग्रेस में चिस्तर के बड़े फैसली हुए तो माना जाए कि अब यह जो निदिश कुमार का जो डिसीजन था वह एक माइल्स्टों डिसीजन के रूप में देखा जाए कि अब इंडिया जुग्ष्ट है भादपा विरोधी दलों का पॉंग्रेस उसका अभी लिजट की पूस्के हाथ में मुख विपक्षी जल कॉंग्रेस के फैसली है जिदी किसी जादिये करना देश भर में कराएंगे और कॉंग्रेस सासित राचियों में वहां चिपाली घ लोगा चुना के अपने महिला भी पात किया ना चाहते हुए उसमें कई सवाल उठाए लेकिन अभी जातिये गन्ना का जो सवाल हुआ है और जब जब यह मांग नरेंद मुदी गभ्रमेंट के सामें आई अब सबसे बड़ावदारान तो बिहार से ही अमांग संदल्ये से सबंडल गया ता है उसमें तब जब भादपा विहार में दीजी के साथ परता ने और राज़त भी फक्ष में था और प्रधान मंत्रिये नहीं मांगी और उसके बाद यहां तक कि यह इस बोले करके मामला सुप्रिम पोर्ट में गया तो उसमें सेंसर के सवाल पर जातिये गन्ना का जो विहार कराने का अधिकार कर रही है लेकिन कास के सेंसर का विरोध नहीं कर रही है लेकिन समर्थान भी खुल कर नहीं कर रही है और यह प्राज्मिटिक मुद्धा अभी हमें लगता है कि इसको लगता है कि इसी मुद्धे पर सहारे हम नेरे मुभी कमेंट को भेर सकते हैं लेकिन फिर्म एक सबाद रहता है जो बिहांग के बात नहीं जैसे मंडल कमिशन के बाद आरक्षन के बाद यह बड़ा मुद्धाई बना है और नसीफ ही जातिये गन्ना होगी बस इसके बाद जो अभी दो तीन दसक्ते जिसकी जितनी आवादी उतना हक मिले जो यह बात उखती रही और कॉंग्रेस इसको नहीं मानती थी तो यह पास्पस्ट होता है जैसे कि बिहार में पिछलों की आवादी से अधिक पिछलों की आवादी है और फिर उसके बाद अनुक्ति जाती की आवादी तो देश में कितने हिंदू मुस्लिम और विभीन संप्रदाय धर्म के लोग हैं कि सबके तो किन्ती होती ही रही है उन्हीं से इसके बाद देश में कोई जाटका की गन्ना और उसकी आंकरा पो गब्द नहीं है अब यह मांग होई हमें लगता है कि देर सबेर कि देर सबेर साथ मुझे लगता है कि इसमांग को अब लंगे जिन तक दवाय नहीं जा सकता है और लोग से सभात चुनौब में तो निशीत रूप से कॉंग्रेस ने इसको नजीस लंखंग से इसका समस्थन किया है चैनल वर्किंग कमिटी से पैसा लिया है यह मैं दिर मानता हूं अक्कर रहुल गांधी ने जब निया को ब्रिप किया तो इसको एकी आसिक पैसलता है जाती का रंग और सियासी राजी तरके भोट बटोरने के लिए जैसी कुछ पूरा है तो फिर मैं इसे रांटिक बैमान कि अब आज उठी है अब देश भर में फैली है और इसको इतने बहुत दिन तक सवाय नहीं जा सकता है ऐसा मेरा आक्लम ज्यान जी आपसे शुरू सुरू में जब यह जाती है जनगर्णा के आख़ों को लेकर बाचीत हो रही थी जब यह बाचीत हो रही थी आप लोगों ने साथ दिया उत्सा भी था आप लोगों में लेकिन उतना नहीं था अब जब यह गुद्धा बन गया है तब आपको य में इस मुद्धे को लपक लिया और इसे तरह का चुनावी मुद्धा बना लिए था नहीं नहीं आपको अभी अरुन भईया जी ने इस प्लेटफॉर्म पे गहुद बड़ी बात रही कि 2011 में जब यह जब यह जब इसकी मांग होई तो उसी से मैं कॉंग्रेस पार्टी न हो गया था जो लगड़ 2013 के एंड दिसंबर तक में पूरे चीजे कंप्रीट हो गई थी और उसके बाद सत्वा परिवर्टन हो गया और उस रिपोर्ट के अरुन जेटी जी ने 2014 के बजट जब कर रहते तो उन्होंने वादा भी किया था देश से कि मैं इसको पॉबिश दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बाद हमेशा की तरह आज भी विहार देश को राजनितिक मुद्धे को जिसा देती है जो जातिगर्द जन्लंगना और समेक्षन के काम में भी पूरे देश को देने का काम किया ये शुरू से बिहार के ऐसे पिस्ट भूमी रही है चायो र पारिट हुआ और पांसो करोड का बजट एलोकोड करके इसको समय रहते इसे पूरा कर लिया गया और इसको एक असली डिपोर्ट जो होती है बातों में नहीं रही है ये रिपोर्ट पब्लिश किया और जिससे की सारे आप ये सामने आये तो काम करने की इच्छा ये बिढ़ना नहीं कराएगी तो हमारे सुबे के मामे मुख पंत्री मिटीस को महावजी जी एक संदेज दिया है कि ये वो सकता है इसे कराया जा सकता है और आपी संकल्पित होने चाहिए आप इपिट सकती होनी चाहिए कि आप इसे कर सकें तीसी सबसे बरी बात कल जैसे आप अगर आप इसे करना ही होगा आज नहीं तो कल अगर हम तो यह मां करते हैं हम तो यह मां करते हैं कि जो जनगना जो सबस्क्राइब जो एक नॉर्मल जनगन्ना होती है एक बात है वह भी मोटी सरकाव नहीं राप आई है ताप इस समझ दियों को सिर्फ बात में बता के उन्हें जन्हों से कुछ लेना देना नहीं है हमारे लिए नया कमित्दा है अगर हमारे नेता नहीं पुर्दों तरीके चिखाया तो उ चार हजार के भारत जड़ो याता में पैदल गया है लोगों की अवाज सुनिये लोगों की वपा सुनिये और वसी बता के आए कि यह नया के तौट पे मांग की जारी के पूरे देश में हम भी अपने नेता की अवार्द को फिट से यहाँ आपके मादन से बोलना चाहें कि कि यह मां करते हैं कि जो 2011 में जातिये जन्रणना हो थी इस उसको जाड़ी करें और देश में जल से जल का सेंसिस करें मोदी की सरकार के इनमे करा हैं प्रेम जी आप से पूछना चाहते हैं कि इस जातिये जन्रणना के मुद्धे पर कही न कहीं पीजेपी साथ ती सहमत भी ती असामत भी एक डाइलेमा की इस्तिती थी लेकिन अभी भी पूरी तस्वीर जो है अब इस तरह से अरुन जी भी बोल रहे थे कि आप कहीं न कहीं कि एक डाइलमा की में बीजेपी शुरू से इस मुद्धे पर रही है अब जातिये जन्रणना की रिपोर्ट जारी वही कॉंग्रेस ने अब उसको एडाउट किया कि आब उसे देश में हम कराएंगे जब अगर सत्ता में आएंगे क्या परिशानी थी किस बात का डर था जो चाहें लिदी मंडल मीलने का हो या अने जगों पर चाहे पारित कराने का का हो हर जगह पर भारती जंता पार्टी का साथ रहा है जगर भारती जंता प्रटी के यह संभव नहीं हो सका है आज जो ऐसे बोल दे भले जो ऐसे गटवंधन से अलग जाने के बाद जो ऐसे उसको किस रूप में और किस तरीके से वो पेश कर रहे हैं ये उनकी जो ऐसे निती है लेकिन सबसे मुख्या है कि जिस प्रकार से ये जातिय गण्णा कराई गई थी एक तरह से सर्वे जो कहा ग आनेंगे जो अब तक जो ऐसे दबे कुछले सोसित बंचित रह गए योजनाओं का जिनको लाब नहीं मिल सका है जो पिछड़ गए हैं उन लोगों के लिए इसके बाद्धम से हम योजना बनाने का काम करेंगे उन योजनाओं को सपली भूत उन सब लोगों के बीच में कर तो आगर किया जाता है कि हमारे जो ऐसे गनना करने में कोई चूक ही है या हमको छूटा हमको छोड़ दिया गया है या हमारी पूरी तरह से गनना नहीं हुए तो कहां कमी रह गई है कम्यों को कैसे दूर किया जा सकता है यह सरकार को खुद यूजने लिए बना करें कि परकार का रिपोर्ट जारी होने के बाद परदेश की अस्तर पर हो चाहिए रास्तर पर जो एक चुनाओ को लेकर आप लोग की जो इस चल रही थी वह से स्टाटी अब हमारे प्रधान मंत्री जी का जो निती रहा है यो जितनी योजनाएं बनी है आप ज़रा देख लिए कि यो गरीब आधारीत कंजोर आधारीत पिछड़े आधारीत जो बंचित हैं अंतिम पायदान पर रहने वाले हैं जिनको अभी तक मुखेधारा में नहीं जोड़ गया आधार तो ही बनाया गया है चाहे जन्दन खाता का हो या जो ऐसे उज्वला योजना का हो सवभाद योजना के ताथ बिजली का करिक्शन देने का हो परभान मंस्री आवास योजना के पक्के मकान हो जन आरोज योजना के ताथ जो ऐसे उनको स्वास्त लाब की पाच दूसरी बात उनको राजितिक रूप से जुएसे उनके महत्त को आकना यह बड़ी बात है और आप देखेंगे कि कॉंग्रेस आज घर्याली आसू बहा रही है लंबे समय तक सासन में देश में रही है कॉंग्रेस पाटी और इनके जो ऐसे अब तक जो ऐसे 250 विधाया थी मुख्यमंत्री बने है कॉंग्रेस के आजादी के बाद से ही और 250 में OBC के केबल 42 आप सोच लिजे कि इनका क्या प आज तो बोल रहा है कि पुरे देश में कराएंगे जिनकी जितनी भागीदारी उनकी हिस्सेदारी सब कुछ कर रहे हैं तो आप क्यों नहीं किये आज भी जो ऐसे OBC के विधायकों की संख्या पुरे देश के अंदर में सबसे ज़्यादा भारत्य जनता पार्टी के पास है सबसे जादे भारत्य जनता पार्टी के पास है आप बिहार की विछर्चा कर लिजिए विधार में आप तक जितनी सरकारे रही है उस सरकार में जो मुखनंत्री बने है उस मुखमंत्री में कॉंग्रेस सबसे अधित दीनों तक रहा है और कॉंग्रेस में कौन सा OVC को बनाया कौन से OVC के आधार पर इने राजिक को ले चलने का काम किया या जो OVC थे दबे कुछले सोसी जिसकी बात करते हैं वो OVC को कहा मुख्यदारा में जोडने का कया कहा उनको राजितिक तौर पे उनको महत्तों देने का काम किया आज जो ऐसे जब सकता से वाहर कॉंग्रेस चली गई है इनको लगता है कि कोई ऐसा मुद्दा तलास हो कोई ऐसी जो ऐसे कि फिर से कुर्सी पर आएं यह केवल जो ऐसे सब्सक्राइब करने का कुर्सी पर इतने जादिये जनगर्णा के रिपोर्ट आने के बात को जितनी जादियों की चिन्ता हो रही है क्या शुरू से को इतनी चिंटा ओ वी सी और तमाम ऐसे उसकी चिंटा कभी हुई थी पहले चीनता नहीं थी पहले तो था कि वोट लेना अब भी तक देखे जो भी कुछ देश की राजनी तक रही है चाहे वो अलब संख्यक हों दलित हों उनके वोट का इस्तमाल करना और फिर उसके बाद आगे की राजनी चमकाना अब जो ही अब राजनी करवत लिए है अब इ इसमें कॉंझ्रेस झाहर। टावर्र गांधी ने ने कि हम रफशाय कोदा और वो पेछले बरसें जो अभी है पिछले बरसने गै arrest जो आँकरा दे रहे हैं लेकिन अब भी हार्स में बहुत की जा सकती है जो बिहार किया पर दी आतकिच्ट अब सभी लोग उसे पत्ति कहीं न कहीं जवाब दे हो गए अब लंबे दिन तक जो कम समूह बाली जाती हैं कम आवादी जाती हैं मिलाकर कि जो एक वादी जाती हैं उम्हें आपने उमीर जगाई है उनकी भूप चाहे वो सत्ता में आवादी के हिसाब से हग मतलब विकास की वो जनौ में उनकी हिसेदारी और सत्ता में भागी जाती है और तो बहुत संबेदन तिल मुद्धा अब तक रहा है दिखता सबसे बड़ा राजितिक मुद्धा रहा है और इस आरक्षन के सहारे बहुत सभी अधिसंग पार्टियों की दुकाने चलती है यहीं उनका राजितिका अधार है अधिसंग पार्टियां उसकी करना चाहता हूं लेकिन अधिसंग पार्टियों के मुद्धे को अब इंडोर्स करना पड़ा है यह राजितिक करता है अब तक कॉंग्रेस इसकी अनुप कहां चल रही थी उनके लिए मुसल्मान उनके दिखोटी थी निछों को जो पिछे का है अधी पिख्यों को जड़ा मिलती थी उनके अबादी के हिसाब से जो हिसेदारी और भागीदारी मिली होती तो प्लेमें पड़ेल जीने जो पूरे टेट में आजादी के बाद जब्सक्राइब करा दिया है वो तस्भीर साइब न जाती अर्जन जाती के लिए पूरे देश वखर में केंद्रिय सेवाओं में दिखिन संसावनों में नामंकर में सब जगा आपको आबादी के शाहते नहीं होगा अभी 54% माना जाथा कि देश में पिख्यों के आबादी है आप 27% आरक्षन दे रहे हैं जो भीहार की तस्व पर्षन करना प्लेगा तुखिंग को अभी तक जो बेरियर लगा रखा है जा 50% तर दिखनी करते हैं उस बेरियर को तुरना होगा अब जिस तर दक्षिन के राजियों है बसकतर पर से का रख्षन है वह अब सब्सकूरे देश में लगू करना होगा और फिस पर में मैंने सब्सक्राइब करना होगी और फुल कमिट्मेंट के साथ एक समयबरत तरीके से उन्हें लागू करने तभी तस्थिर बन लेगी नहीं तो अनंत कालता है कि जो आप कहते हैं कि सहारे और कोई किसी का जिसको कहिए कि किस दिन तक क्या समाच चले चीक है ग्यान जी चीस तरह अब अरुन जी बता रहे थे कि हमेशा से बोट बैंक को लेकर आपने जातियों को बोट बैंक के रूप में इस्तेवाल किया सवर्णों को लगितों को मुसल्मानों को और अब जाके जब आप सब्दा से बाहरे हैं इतनी दिवाब आ रहे हैं त सब्सक्राइब करने चाहते हैं और जिसमें से बीजेपी के प्रॉप्ट्रा में कुछ सवाले उठाई हैं को मैं एक सब्सक्राइब आज तक अगरी इच्छी जाती के या दलित महा दलित या माइनुर्टी से क्यों क्यों नहीं कोई प्रमुक बना सर्चंग चाला क्यों नहीं बना जिसे बातें इन लोग करते हैं आखिर इन्हों ने क्यों नहीं सो साथ और वहीं सो पचीज साल का कॉंगरेस का इतियास कि हम तो जाती पर बात करें दीपगी यह तो बहुत में सवाल है पटेल जी को बताइए कि महत्तु देने का है वो भी शी को और उनके सामाधिक साथ्षनिक आर्थिक इस्थीतियों का जो एसे उनको पर उठाना है और यह चले गए आरससे में चले गए लिए नहीं हमको पता है आप इस बात को नहीं टोकी रहता पर नंबर कम होगा आप समझते हैं इस बात की बा कि एक उत्रपरदेश के राजा वियार को छोड़ दिया जाए तो एक जाती के प्रमुक्त लोग है मुझे यह कहना है जिसकी संस्था जिसके पैरेंट संस्था कि दियने में इस तरह की बाते हो तो किस तरह से अती पिछला और दलिक की बात कर सकता है जहां शुआ शुआ श मुसल्मान सवर्ण दलिक इसको तमाम जितने बेजातिया है उन जातियों को तो आपने भी सिर्वोट प्रेंक की रूप में इस्तमाल किया कैसी बात कर रहे हैं देश में इत्ती बड़ी संस्था आपने अजादी के बात जहां पर सुई बनानी की सुजदा नहीं दीरे दीर आप है अलगए पूलों को बना के एक माला बनाया है बागवान बनाया है बगीचा बनाया है समय लगता ऐसी जो को तक हैं है हर साल किसी भी डिकट पर सुथी हो जंगर्णा हुई है हर 10 साल में जो होती है लेकिन मोधी सरकार ने जंगर्णा का भी काम ठीक से नहीं कराया वो 2021 में पेंडिंग सा आज तक नहीं कराप आए है आप यह समझे किसे पर काम करते है पूचलिए न मैं दो साला को आप पूच सार्थी क Gibson में रिकोर्ट क्यों नहीं प्राइबिस कराई लिए फीर इसका क लिए हो रहा है उनके जीवन अस्तर को कैसे हम उपर उठा सके सामाधिक सहेचिक स्थीतियों को कैसे उनका हम ठीक कर सके इसके लिए हो रही है और य Zus रहा है से कोई किसको रहाना है किसको रखना है और कौन लोग रहेगा जैसे आपके जनता पार्टी को उससे कोई मतलब नहीं है आप पार्टी के काम करते हैं राइंतिक छेत्र में काम करते हैं तो आइंतिक महत्तों कितना कितना आगने का काम करते हैं तो क्या अपनी तरफ से बीजेपी यह कोई अभी डिसेजन यह ऐसा होगा कि बीजेपी की और से रास्तिये अस्तर पे जाती है जंगंडा होगी दूसरी बात इन्हों ने कहीं कि जो दो हजात ठीक रहा इन नहीं कुक्त मरें बहुसरी 291 में तो लेकिन उसके बाद उसको प्रकासित नहीं किया और ईन्हों कि उसमें बहुत सारी कूटियarms है उसको हम सावन कर सकते हैं नहीं परकाश queste सबके सामने एसे रखना मुच्किल hop है तो इनैंकी मंसा नहीं थी यह उसमें कुछ नख हैसे टृप्ती डाल दिये हैं कि हो संभोने कि अधर क्या सकता है यह 4 वरसों तक 11 एक चारा में किया गया और 14 अगर इनको अगर उसको प्रकासित करना रहता तो यह संसद में इक पर कासित नहीं कर सकते हैं इसमें बहुत सारी और हमारी परिष्टितिक कर सकते हैं प्रकासित अभी नहीं कि यडिक्ताया है। और जब उनकी इच्छा हो जैसे इच्छा हो वह गणना कर सकते हैं राज्टी अस्तर पर इसकी आप सक्ता हैं अगर वह सक्ता में आती है तो जाती करना कराईगी जाहिसी बात है कि अब जो इस पर बैस अब शुरू हुए है यह अभी आने वाले दिनों में चलती रहेगी इस चर्चा में भाग लिया आप सभी वहमानों ने प्रेम रंचिन जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद ग्यान जी आपका धन्यवाद और अरुन जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद